हेलो दोस्तों, हिंदी की बिंदी चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूपीटेट की परीक्षा को लेके। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि यूपीटेट की परीक्षा जो है 23 जनवरी को संपन्न हुई थी, लेकिन इस परीक्षा को लेके जो है काफ़ी सारे विवाद देखने को मिल रहे हैं। पहली चीज़ तो ये है कि ये परीक्षा जो है इसमें अधिकांश प्रश्न, लगभग 90% प्रश्न जो थे वो पिछले वर्ष यानी कि साल 2017 में जो प्रश्न आए थे उन प्रश्नों को रिपीट कर दिया गया था। इसके बाद जो है कुछ नकल के मामले भी सामने में आए हैं और इससे पहले बता दूं कि ये परीक्षा जो है पहले भी रद्द हो चुकी है। तो ये एक बहुत बड़ी इस परीक्षा को लेके जो खबर है कि इस परीक्षा में ऐसा क्यों हो रहा है। तो पहले इसमें लीक होने की बात सामने आई थी, उसके बाद जो है अब प्रश्नों को रिपीट कर दिया गया है। और जब इस बात पे विद्यार्थियों ने जो है अपना विरोध जताया कि पर, प्रश्नों को जो है रिपीट कर दिया गया है आदि, तो देखिए आयोग की तरफ से जो है उत्तर कुंजी जारी होने की तिथि भी घोषित कर दी गई है। तो यहाँ हम इस खबरों को लेके देखते हैं कि क्या अपडेट आया है। तो पीएनपी की तरफ से जो खबर आई है वो ये है कि 27 जनवरी को जो है इसका रिज़ल्ट जो है आप सभी को वेबसाइट पर जारी हो जाएगा। तो देखिए 27 जनवरी को इसका रिज़ल्ट आप सभी के समक्ष आ रहा है। 1 फरवरी तक जो है उत्तर कुंजी पर ऑनलाइन आपत्तियां ली जाएगी। तो यहाँ आप देख सकते हैं 27 जनवरी को आपकी जो रिज़ल्ट है इस परीक्षा का वो आ जाएगा और 1 फरवरी तक जो है आपको उत्तर कुंजी पर ऑनलाइन आपत्ति दर्ज करानी है और 23 फरवरी को विषय विशेषज्ञ की समिति की रिपोर्ट के आधार पर, पर जो है संशोधित उत्तर कुंजी भी वेबसाइट पर जारी कर दी जाएगी। और 25 फरवरी तक जो है इसका परीक्षा परिणाम भी आप सबके सामने आ जाएगा। तो यहाँ कहा गया है कि रविवार को जो है ये सकुशल परीक्षा जो है संपन्न हो गई थी और जो इसका परीक्षा परिणाम है उत्तर माला है वो आप सभी को वीरवार को अपलोड कर दी जाएगी वेबसाइट पर। तो देखिए आयोग की तरफ से यही बड़ा अपडेट है। परीक्षा की जो आ, उत्तर कुंजी की जो तिथि है वो जारी कर दी गई है। तो ये बहुत ही खब, बड़ी खबर है। तो चलिए आप सब इस अपडेट के साथ जुड़े रहिए। आपको यूपीटेट की जो भी न्यूज़ आएगी वो आप सभी को बता दीजिए जाएगा। तो दोस्तों चैनल से जुड़े रहिए। धन्यवाद।